हेलो दोस्तों, वेलकम है आप सभी का मेरे technical channel tech to do पर। दोस्तों, मोबाइल कंपनी की तरफ से हम लोगों को बहुत सारी कॉल्स और मैसेजेस आती रहती है जो कि काफ़ी इरिटेटिंग होती है। अब गाइज़, इन चीज़ों से बचने के लिए हम लोगों को एक मैसेज भेजना पड़ता था, स्टार ज़ीरो और वन नाइन ज़ीरो नाइन पे भेज देते थे और ये हमारी do not disturb की सर्विस को एक्टिवेट कर देता था, जिसकी वजह से हमें कॉल्स और मैसेजेस आनी बंद हो जाती थी। लेकिन गाइज़, कुछ दिनों पहले लोगों ने मुझे बताया कि ये जो सर्विस है ये अब उनके लिए एक्टिवेट नहीं हो पा रही है। जब भी वो मैसेज भेजते हैं तो उनका ये सर्विस एक्टिवेट नहीं होता है। तो गाइज़, आज की वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिसका यूज़ करके आप लोग do not disturb की सर्विस को एक्टिवेट कर लेते हैं। ये ट्रिक स्पेशली jio यूज़र्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो गाइज़, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो गाइज़ मेरे चैनल techtodo को जल्दी से subscribe कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग और technical वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहे सबसे पहले। तो चलिए गाइज़, वीडियो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। ओके, तो गाइज़ अपने मोबाइल पर do not disturb की सर्विस को एक्टिवेट करने के लिए आपको सबसे पहले इंस्टॉल करना होगा एक ऐप। अगर आप jio के यूज़र हैं तो गाइज़ आप प्ले स्टोर में जाएंगे और प्ले स्टोर में जाकर सर्च करेंगे jio ऐप और आप jio ऐप को डाउनलोड कर लेंगे वहाँ से। अब आप डाउनलोड करने के बाद जब इंस्टॉल हो जाएगा, आप ऐप को खोलेंगे तो वहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालकर आपको लॉगिन करनी पड़ेगी। लॉगिन करने के बाद आगे की ट्रिक आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। अब गाइज़ मैं आगे आपको ट्रिक बताने लगा हूँ। तो गाइज़ इसमें क्या करते हैं कि आपको सबसे पहले jio ऐप जो है उसके अंदर आपको जाना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग jio ऐप को ओपन कर लेते हैं। अब गाइज़ ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर jio ऐप कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। आपकी सारी डिटेल यहाँ पर दिख जाएगी, आपका नंबर क्या है, आप क्या, क्या यूज़ करते हैं, प्रीपेड वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें आ जाएगी। अब गाइज़ यहाँ पर अगर आपको देखेंगे तो आप लोग लेफ़्ट साइड टॉप कॉर्नर पर आपको हैम बर्गर बटन देखने को मिलेगा। अब आप हैम बर्गर बटन पर क्लिक करेंगे। अब आप गाइज़ जैसे ही आप हैम बर्गर बटन पर क्लिक करेंगे तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको नीचे में यहाँ पर प्रोफाइल एंड सेटिंग्स का बटन देखने को मिल जाएगा। आप सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब गाइज़ आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर गाइज़ सर्विस सेटिंग्स में आपको do not disturb लिखा हुआ मिलेगा। आप do not disturb पर क्लिक कर देंगे। अब गाइज़ do not disturb जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर माई dnd लिखा हुआ मिलेगा। अब गाइज़ यहाँ पर आपको क्या है कि चार ऑप्शंस मिलेंगे, पहला सेट प्रेफरेंस, दूसरा कॉन्सेंट, तीसरा हिस्ट्री और चौथा कंप्लेन। अब गाइज़ यहाँ पर आप क्या करेंगे कि आपको अगर do not disturb की सर्विस को एक्टिवेट अगर करना है तो आप सेट प्रेफरेंस पे क्लिक करेंगे। अब आप जैसे ही सेट प्रेफरेंस पे क्लिक कर देंगे तो गाइज़ यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको चार ऑप्शंस मिलेंगे। आप इन चारों में से जो भी चीज़ें आप एक्टिवेट करना चाहते हैं आप उसे सिलेक्ट कर लेंगे। तो अगर आपको सारे कॉल्स और मैसेजेस अगर आपको ब्लॉक करने हैं तो आप पहले ऑप्शंस क्लिक कर लेंगे।
तो इससे क्या होगा कि आपको जितने भी प्रमोशनल और सर्विस वाले जो आपको मैसेजेस आते हैं, कॉल्स आते हैं, ये सब आने बंद हो जाएंगे। सिर्फ यहाँ पर आपको ओटीपी और ट्रांजैक्शंस के मैसेज आएंगे। आपको कस्टम प्रेफरेंस मिलती है, यानी कि आप क्लिक करके आप जो है ना ऑप्शन डाल सकते हैं कि उसके में उसके अंदर आपको क्या बंद करनी है और क्या बंद नहीं करनी है। तो गाइज़ आप अगर चाहें तो कस्टम वाइज भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको बंद क्या करनी है, और अगर नहीं आपको सारी सर्विसेज बंद करनी है तो आप सिंपली यहाँ पर पहला ऑप्शन जो है, पहला ऑप्शन जो दिया हुआ है आप पहले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तो नीचे में आपको सबमिट का बटन एक्टिवेट हो जाएगा। अब जैसे ही आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक पॉपअप आएगा जिसके अंदर आपका जो प्रेफरेंस है वो लिखा हुआ सबसे पहले ऊपर में आएगा फुल्ली ब्लॉक्ड, ठीक है। और उसके नीचे आपको बता देगा कि आपकी कौन सी सर्विस यहाँ पर ब्लॉक होने वाली है। तो आप देखेंगे तो सारी कॉल्स और सर्विस और एसएमएस यहाँ पर ब्लॉक होने वाली है। तो आगे आप क्या करेंगे, सिंपली प्रोसीड कर देंगे। प्रोसीड करने के बाद ये कुछ लोडिंग में टाइम लेगा और यहाँ पर आपको बता आ जाएगा DND request has been sent successfully. और गाइज उसके नीचे आपको जो है ना Mobile number मिलेगा लिखा हुआ, आपका जो रेफरेंस नंबर है वो मिलेगा। आप सिंपली डन कर देंगे और यहाँ से आपकी DND activate हो जाएगी। गाइज आपको ये बता दूं कि आपकी ये जो DND की सर्विस है ये एक्टिवेट होने में एटलीस्ट आपको 24 आवर का टाइम लगेगा। तो आप 24 आवर तक पेशेंस से रहेंगे। अगर आपका नहीं एक्टिवेट होता है तो आप एक बार फिर से इसको कर सकते हैं, आप जो है ना आप देख सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो गाइज़ इसको करने के बाद आपका एक्टिवेट हो जाएगा DND. तो गाइज़ इसके बाद आपको ना ही कोई प्रमोशनल कॉल्स आएंगे, ना ही कोई प्रमोशनल मैसेजेस आएंगे। अब गाइज़ आप सेम ट्रिक दूसरे ऑपरेटर पे भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप वोडाफोन आइडिया के यूज़र हैं तो आप सिंपली प्ले स्टोर पे जाएंगे, आप VI app download कर लेंगे, आप जो है माई अकाउंट्स में जाएंगे, आप वहाँ से जो है ना सबसे नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे तो वहाँ पर आपको do not disturb लिखा हुआ मिल जाएगा। आप वहाँ से जाकर के एक्टिवेट कर सकते हैं do not disturb की सर्विस को। तो गाइज़ इस तरीके से अगर आप भी वोडाफोन आइडिया यूज़र हैं तो और DND को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो गाइज़ आप इस ट्रिक को यूज़ करके अपने लिए DND को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है गाइज़ आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, लोगों के साथ share करें। चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो चैनल को जल्दी से subscribe कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग और technical वीडियोस आप तक पहुंचती रहे सबसे पहले। तो मिलते हैं गाइज़ आपसे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।